नंबर पाँच पे है बदन सिंह बद्दो। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का खतरनाक गैंगस्टर बदन सिंह बद्दो पर यूपी पुलिस ने ढाई लाख और दिल्ली पुलिस ने पचास हजार रुपए का इनाम रखा है। बदन सिंह बद्दो के पिता चरण सिंह 1970 में जालंधर छोड़कर यूपी के मेरठ में रहने आए थे। बद्दो के पिता ने परिवार का जीवन यापन के लिए ट्रक ड्राइवर का काम शुरू किया था। फिर धीरे धीरे वे खुद एक ट्रांसपोर्टर बन गए। वहीं सात भाइयों में सबसे छोटे बदन सिंह बद्दो ने भी ट्रांसपोर्ट के कारोबार में कदम रखा। इसी दौरान उसके संबंध इलाके के बदमाशों से हो गए। बताया जाता है कि उसने 1988 में अपराध की दुनिया में कदम रखा। कुख्यात बदन सिंह बद्दो ने उन्नीस सौ छियानवे में एक वकील की हत्या की। इस मामले में कोर्ट ने उसे उम्र कैद की सजा सुनाई थी। बद्दो के खिलाफ यूपी समेत कई राज्यों में लूट, डकैती और हत्या के मामले दर्ज हैं। पुलिस ने उसे गिरफ्तार भी किया था। 29 मार्च 2019 को उसे गाजियाबाद पेश पर लाया गया था। वापसी के दौरान मेरठ में उसने पुलिसकर्मियों को रुपए और पार्टी का लालच दिया। इसके बाद वह एक होटल गए, जहां पुलिसकर्मियों को उसने शराब पिलाई और फरार हो गया। तब से यूपी पुलिस को उसकी तलाश है। बदन सिंह आज भी अपनी गैंग आसानी से भारत में चला रहा है। नंबर चार, देवेंद्र बम्बिया गैंग। एक समय था जब देवेंद्र बम्बिया गैंग के नाम से दूसरे गैंगस्टर तक काम करते थे। 2016 में पुलिस एनकाउंटर में बम्बिया मारा गया, लेकिन इसका गैंग आज भी एक्टिव है। Lawrence बिश्नोई के करीबी दावा करते हैं कि सिद्धू मूसेवाला की देवेंद्र बम्बिया से नजदीकियां थी। मूसेवाला ने अपने एक एल्बम का नाम भी बम्बिहा रखा था। मूसेवाला की हत्या के बाद से बम्बिहा गैंग सक्रिय हो गया है। गैंग ने मूसेवाला की हत्या का बदला लेने का ऐलान कर दिया है। नंबर तीन, सुक्का कहलवा गैंग। एक समय खतरनाक गैंगस्टर सुक्का कहलवा का खौफ पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के साथ ही वेस्ट बंगाल तक फैला हुआ था। साल 2000 से 2015 तक इस गैंगस्टर का नाम 60 से ज़्यादा आपराधिक वारदातों में आया। ऐसा कह, कहना गलत नहीं होगा कि उस टाइम तक ही भारत का नंबर वन गैंगस्टर था। इसमें हत्या, डकैती, गैंगवार समेत कई गंभीर मामले थे। इसका निशाना अचूक था। इसी वजह से इसकी पहचान एक शार्प शूटर की भी। सत्रह साल की उम्र में उस इस पर हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ। 20 जनवरी 2015 को विक्की गोंडर गैंग के सदस्यों ने सुक्का कहलवा की पुलिस हिरासत में ही गोली मारकर हत्या कर दी थी। हत्या के बाद उसके हत्यारे पुलिस के सामने ही नाचने लगे थे। जब सुक्का मारा गया तब उसकी उम्र महज 28 साल थी। कहा जाता है कि बॉलीवुड की एक फिल्म शूटर सुक्का कहलवा की जिंदगी पर ही आधारित थी। कहा जाता है कि सुक्का का गेम आज भी एक्टिव है और सोशल मीडिया पर अब भी कई पेज उसके नाम पर है। इस गैंग के कई एक्टिव सदस्यों की पंजाब पुलिस को तलाश है। नंबर दो पे है anandpal सिंह। इस गैंगस्टर के बारे में बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है।
और हम इस वीडियो में इनके बारे में पूरी जानकारी आपको दे नहीं पाएंगे, इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको सिर्फ इनका एनकाउंटर कैसे हुआ उस पहलू के बारे में बताते हैं। साल 2017 का 24 जून अमावस की उस काली रात में करीब 10 बजे के आसपास का समय था। जगह शेखावाटी के चूरू का मौलासर गांव। कुछ नींद के आगोश में जा चुके थे तो कुछ सोने की तैयारी कर रहे थे। सब कुछ ठीक चल रहा था। पूरा गांव ताबड़तोड़ गोलियों की आवाज से दहला उठा। नींद में सो रहे लोग अचानक हड़बड़ाकर जाग उठे। खिड़कियों दरवाजों से झांक कर देखा तो चारों तरफ पुलिस और एसओजी की गाड़ियां काफिला था। एसओजी और पुलिस की टीमों ने एक मकान को निशाने पर ले रखा। दोनों तरफ से जबरदस्त फायरिंग हो रही थी। दोनों तरफ से जमकर हो रही गोलीबारी की वजह से किसी की आगे जाने की जरूरत नहीं थी। यह मकान स्वर्ण सिंह का था, जिसमें उस समय राजस्थान का सबसे बड़ा गैंगस्टर anandpal अपने साथियों के साथ शरण ले रखा था। एसओजी टीम ने आईजी दिनेश एमएन दिशा निर्देश में anandpal को सरेंडर करने के लिए कहा,
लेकिन जवाब में तारी उसकी तरफ से फायरिंग शुरू हो गई। जवाबी फायरिंग में रतनगढ़ तहसील के गांव मालासर में स्वर्ण सिंह के घर पर आतंक का पर्याय रहे anandpal का अंत हो गया। और नंबर वन पे है, आप सभी को पता है, Lawrence बिश्नोई गैंग। ये एक ऐसा गैंग है जो सिद्ध सलमान खान के पीछे पड़ा हुआ है। सिद्धू मूसेवाला की हत्या के बाद चर्चा है पंजाब के अबोहर में पैदा हुआ Lawrence एक पूर्व पुलिस कांस्टेबल का बेटा था। Lawrence पर तीस से ज़्यादा मुकदमे दर्ज है। वह कई बार पुलिस हिरासत से भाग चुका है। पहले वो जोधपुर और भरतपुर की जेल में बंद था, लेकिन अब दिल्ली की तिहाड़ जेल में है। पिछले दस साल से Lawrence जेल में है। कहा जाता है कि जेल में रहने के बाद वह भी बाद भी वह आज आसानी से गैंग चला रहा है। अभी उसके गैंग में पाँच सौ से ज़्यादा अपराधी शामिल है। कहा जाए कि नंबर वन इंडिया का सबसे खतरनाक गैंग ही Lawrence. जेल के बाहर उसका काम गोल्डी बरार संभालता है। गोल्डी बरार ने पंजाब और पंजाब के बाहर कई कत्ल करवाए हैं। जब पुलिस उसके पीछे पड़ी तो वह भागकर कनाडा चला गया। हालांकि वह Lawrence के संपर्क में हमेशा रहा। कहा जाता है कि दो हज़ार पंद्रह में जब Lawrence पकड़ा गया और जेल गया, तब से ही जेल के बाहर का सारा काम गोल्डी बरार को सौंप दिया। कनाडा में बैठे गोल्डी बरार उस समय Lawrence बिश्नोई का सबसे भरोसेमंद और मजबूत हाथ है।